नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 139 इंजीनियरों की होगी भर्ती। झारखंड के सरकारी विभाग और कॉलेजों में नौकरी करने के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है। बता दें, झारखंड में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग जल्द ही इंजीनियर के 139 पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने वाला है। इंजीनियरों की नियुक्ति अनुबंध पर की जाएगी। बता दें, इसमें 55 असिस्टेंट प्रोफेसर की भी भर्ती होगी। इस बाबत जल्द ही विज्ञापन निकाला जाएगा। आरक्षण रोस्टर के मामले को भी सुलझा लिया गया है। बता दें, जल जीवन मिशन अभियान को लेकर अनुबंध पर असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर की नियुक्ति की जाएगी। इसके तहत टेक्निकल ऑफिसर के 11 पद, डिस्ट्रिक्ट वाटर कोऑर्डिनेटर के 32 और ब्लॉक टेक्निकल असिस्टेंट के 96 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार 16 को राज्य के मध्य, उत्तर पूर्व तथा दक्षिण भागों में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। इस दौरान कहीं कहीं गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। वहीं 17 अक्टूबर को राज्य में कहीं कहीं मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। 18 और 19 अक्टूबर को आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। इस वर्ष राज्य में मानसून की स्थिति काफ़ी बेहतर रही। बता दें, 1 जून से 30 सितंबर तक 1043 मिलीमीटर बारिश हुई है। झारखंड में नौकरी के लिए नियुक्ति नियमावली बना अड़ंगा। राज्य सरकार ने उच्च न्यायालय को शपथ पत्र देकर आश्वस्त किया है कि शीघ्र ही विधि विज्ञान प्रयोगशाला को और सशक्त बनाया जाएगा। इस दिशा में कार्रवाई भी शुरू हो चुकी है और रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जानी है, लेकिन नियमावली अद्यतन नहीं होने के कारण इस प्रक्रिया में अड़ंगा लग गया है। बता दें, वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति में हाल में सरकार के स्तर से किए गए बदलावों को शामिल करते हुए नियमावली तैयार की जानी है, जिसके बाद बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। बता दें, झारखंड में कई प्रकार की नौकरियों के लिए नियुक्ति नियमावली के कारण ही अड़ंगा लगता रहा है। अभी भी नियमावली तैयार नहीं होने के कारण कई विभागों में प्रक्रिया बाधित है। राज्य सरकार लगभग 150 प्रकार के नियमावली के आधार पर विभिन्न कार्यालयों में कर्मियों को बहाल करती है और वर्तमान में इसमें से 70 के करीब नियमावली को अंतिम रूप नहीं दिया जा सकता है। रिम्स में मरीज की मौत पर हंगामा। रिम्स के मेडिसिन आईसीयू में भर्ती एक महिला मरीज 65 वर्षीय की मौत के बाद शुक्रवार को परिजन और गार्ड के बीच जमकर मारपीट हुई। बता दें, परिजनों का आरोप है कि इलाज में लापरवाही बरती गई, जिससे उनके मरीज की मौत हो गई। हंगामे की जानकारी मिलते ही बरियातू पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले को शांत करवाया। बता दें, रिम्स के मेडिसिन विभाग में 5 दिन पहले ओरमांझी निवासी 65 वर्षीय सायरा खातून को परिजन भर्ती कराए थे। बीमारी की गंभीरता को देखते हुए मरीज को आईसीयू में शिफ्ट किया गया था। मरीज को उल्टी दस्त के साथ सांस लेने में परेशानी थी।
गुमला में बिजली हादसा, मृतकों के परिजन को 2-2 लाख मुआवजा। गुमला शहर में 11,000 बिजली की चपेट में आने से 2 मृतक के परिजनों को प्रशासन 2-2 लाख रुपए मुआवजा देगा। साथ ही घायलों का सरकारी खर्च पर इलाज किया जाएगा। बता दें, यह जानकारी गुमला डीसी शिशिर कुमार सिन्हा ने दी है। घटना की सूचना के बाद गुमला डीसी श्री सिन्हा व एसपी डॉक्टर एहतेशाम गुमला सदर अस्पताल पहुंचे और घायलों से मुलाकात की। डीसी ने सीएस डॉक्टर राजू कश्यप व डीएस डॉक्टर एके उरांव को मरीजों का बेहतर इलाज की व्यवस्था करने का निर्देश दिया। बता दें, डीसी श्री सिन्हा ने कहा कि घायलों को किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। लातेहार के असुर जनजाति नहीं मनाते दुर्गा पूजा। देवी दुर्गा के महिषासुर वध के साथ दुर्गा पूजा उत्सव की शुरुआत हुई थी। बता दें, ये सब जानते हैं, हर वर्ष शारदीय नवरात्र के 9 दिन असुर वध को याद कर उत्सव मनाया जाता है। वहीं 10वें दिन असुर राजा रावण के वध की याद में दशहरा मनाते हैं। बता दें, झारखंड के लातेहार में असुर जनजाति के कुछ परिवार आज बचे हैं। ये परिवार दशहरा के ठीक दूसरे दिन करम पर्व मनाते हैं एवं प्रकृति की पूजा करते हैं। बता दें, इस जनजाति के लोग आज भी सामान्य जीवन जीते हैं, लेकिन दुर्गा पूजा नहीं मनाते। असुर जनजाति के लोग दशहरा के दिन घर से नहीं निकलते हैं। इसकी मान्यता है कि दुर्गा की पूजा की तो परिवार पर दैवीय प्रकोप पड़ेगा। विजयादशमी के दिन चक्रधरपुर में पूजा कमेटी सदस्यों के बीच मारपीट। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चक्रधरपुर के श्याम नारायण सौडिंग धर्मशाला समिति में विजयादशमी के दिन पुरानी और नई कमेटी के बीच जमकर मारपीट हुई। इस मारपीट में पुरानी कमेटी के एक पदाधिकारी गौतम साव के सिर पर गंभीर चोट आई है। बता दें, नई और पुरानी कमेटी ने एक दूसरे पर चोरी करने और मारपीट करने का आरोप लगाया है। शुक्रवार की दोपहर करीब 2 बजे मारपीट की घटना हुई। नई कमेटी के अध्यक्ष लक्ष्मण राम ने पुरानी कमेटी के पदाधिकारी पर आरोप लगाते हुए कहा कि मां दुर्गा प्रतिमा के सामने पहुंचकर जमकर हंगामा करने लगा और मां दुर्गे के गहने और रखे हुए 2 लाख रुपए नकद लेकर भाग गया। डीसी की ओर से एडीएम ने मांगी माफी। काशीडीह के दुर्गा पूजा के दौरान महाअष्टमी का भोग वितरण उपायुक्त सूरज कुमार ने रोक दिया था। इसे लेकर तनाव की स्थिति बन गई थी। बता दें, अभय सिंह के नेतृत्व में पूजा समितियों ने निर्णय लिया था कि जब तक डीसी माफी नहीं मांगेंगे विसर्जन नहीं करेंगे। इस पर अपर जिला दंडाधिकारी नंदकिशोर लाल शुक्रवार को दोपहर करीब 12 बजे काशीडीह पहुंचे और उपायुक्त की ओर से प्रशासनिक चूक के लिए माफी मांग ली है। बता दें, इसके साथ ही पूजा समितियों ने प्रतिमा विसर्जन करने की सहमति दे दी है।
झामुमो विधायक सीता सोरेन की बेटियों की राजनीतिक में एंट्री। झारखंड मुक्ति मोर्चा की विधायक सीता सोरेन की बेटियों ने अपने दिवंगत पिता के नाम पर दुर्गा सोरेन सेना गठित की है। बिजनेस मैनेजमेंट और विधि की पढ़ाई कर चुकी राजश्री सोरेन और जयश्री सोरेन ने शुक्रवार को विजयादशमी के मौके पर इसकी घोषणा अपनी मां के धुरवा स्थित सरकारी आवास पर की। हालांकि इस आयोजन में सीता सोरेन शामिल नहीं हुई। बता दें, पहले कहा जा रहा था कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन आएंगे। राजश्री के अनुसार दादाजी ने आशीर्वाद दिया है, बीमार होने की वजह से नहीं आ सके। झारखंड में कोरोना के 9 नए केस मिले हैं, जो रांची से 3, पूर्वी सिंहभूम से 4, पश्चिमी सिंहभूम से 1, गढ़वा से 1 मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 130 है। भारत में 16,003 नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या 1,95,206 है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची 61, पूर्वी सिंहभूम 28, हजारीबाग 0, बोकारो 5, धनबाद 7, रामगढ़ 6, पश्चिमी सिंहभूम 1, कोडरमा 0, पलामू 0, देवघर 3, गुमला 0, गिरिडीह 0, लातेहार 0, खूंटी 5, सरायकेला खरसावां 3, सिमडेगा 0, गढ़वा 1, लोहरदगा 2, चतरा 3, गोड्डा 0, जामताड़ा 4, साहेबगंज 0, दुमका 0, पाकुड़ में 1 मरीज एक्टिव हैं। झुंड से बिछड़े हाथी का कहर जारी। झारखंड में हाथियों के हमले की घटनाएं लगातार बढ़ रही है। बता दें, गिरिडीह के सरिया में हाथी ने 2 लोगों को पटक पटक कर मार डाला है। उसमें एक बच्चा गंभीर रूप से जख्मी है। इस घटना के बाद ग्रामीण आक्रोशित हैं। घटना की सूचना पाकर पहुंचे पुलिस और वन विभाग के अधिकारियों को लोगों ने घेर कर विरोध दर्ज कराया। बता दें, मरने वाले दोनों मजदूर थे। दोनों सामान की खरीदारी करने दुकान गए थे। इसी दौरान हाथी के हमले का शिकार हो गए। 1 दिसंबर से 28 फरवरी तक 58 ट्रेनें रद्द। मुरादाबाद रेल मंडल से गुजरने वाली 58 ट्रेनें 1 दिसंबर से 28 फरवरी तक रद्द रहेगी। बता दें, हर वर्ष की तरह इस बार भी रेलवे ने 45 दिन पहले ही रद्द होने वाली ट्रेनों की सूची जारी कर दी है। इसमें श्रमजीवी, जालियांवाला बाग, जनसाधारण एक्सप्रेस समेत कई महत्वपूर्ण ट्रेन शामिल हैं। बता दें, कोहरे के कारण इन रूटों पर ट्रेनों के संचालन में परेशानी होती है। रद्द की गई ट्रेनों में अधिकांश लंबी दूरी की ट्रेन हैं। बता दें, सीनियर DCM Sudhir Singh का कहना है कि रद्द की गई ट्रेनों में उत्तर रेलवे के साथ साथ अन्य जोनल रेलवे की भी ट्रेनें शामिल हैं। ग्रीन एनर्जी का केंद्र बनेगा झारखंड। झारखंड आने वाले कुछ वर्षों में ग्रीन एनर्जी का केंद्र बन सकता है। हालांकि केंद्र सरकार ने झारखंड के लिए ग्रीन एनर्जी उत्पादन के लिए एक बड़ा टारगेट तय किया है। अक्षय ऊर्जा दायित्व के जरिए झारखंड को दिए गए 2005 मेगावाट के लक्ष्य के खिलाफ 1995 मेगावाट सौर ऊर्जा से और 10 मेगावाट अन्य जल विद्युत परियोजनाओं के जरिए ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है।
गढ़वा जिला अंतर्गत श्री बंसीधर नगर पंचायत क्षेत्र के वार्ड संख्या 5 स्थित बभनी खाट डैम में मछली मारने उतरे नाबालिग समेत 4 युवकों की मौत हो गई। बता दें, चारों युवकों की मौत डैम के फाटक के नीचे फंसने से हो गई है। घटना की सूचना मिलने के बाद घटनास्थल पर पहुंचे अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी प्रमोद कुमार केसरी व थाना प्रभारी योगेंद्र कुमार ने डैम का फाटक खुलवाने के बाद डैम के फाटक में फंसे चारों युवक को नहर के माध्यम से बाहर निकलवाया। बता दें, चारों युवक को अनुमंडल अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने सभी को मृत घोषित कर दिया। अफीम की खेती न करे, लाउडस्पीकर से की जा रही अपील। पोस्ता अफीम की खेती करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई के लिए व्यापक रणनीति बनाई जा रही है। बता दें, राजपुर वन विभाग एवं राजपुर पुलिस की संयुक्त टीम ने राजपुर वन क्षेत्र के केंदुआ, सहोर, लारा लुटूदाग सहित विभिन्न जंगली इलाकों में जन जागरूकता अभियान चलाया। इस दौरान गांव में घूम घूम कर वन विभाग की टीम ने लाउडस्पीकर लगाकर सभी ग्रामीणों को समझाया कि अफीम की खेती करने से आपको व आपके स्वास्थ्य पर क्या नुकसान हो सकता है। ग्रामीणों की अपील की खेती नहीं करने की गई। बता दें, इसके बावजूद खेती करने वालों को चिन्हित कर जेल भेजने जाने की बात कही गई। जेई एडवांस रिजल्ट जारी। जेई एडवांस 2021 परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है। बता दें, इस बार भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान आईआईटी खड़गपुर को परीक्षा संचालन की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। उसी के द्वारा परीक्षा का रिजल्ट घोषित किया गया। परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इस परीक्षा परिणाम के आधार पर ही देश के भारतीय प्रौद्योगिक संस्थानों में नामांकन किए जाएंगे। बता दें, इस बार परीक्षा में 41,862 छात्र छात्राओं को पास किया गया। जेई एडवांस के पेपर 1 और पेपर 2 दोनों परीक्षाओं में कुल 1,41,699 छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया था। धन्यवाद।